खट्टे मीठे हम लोग आज बनाएंगे मौसम्बी का जूस। तो चलिए बनाते हैं मौसम्बी का बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा खट्टा मीठा टेस्ट आने वाली जूस। तो मौसम्बी के जूस बनाने के लिए ये मैं क्या की हूँ, दो से तीन के करीब मौसम्बी ली हूँ। मौसम्बी को अच्छी तरह से छील के इनके जो एजेस रहते हैं उन्हें निकाल ली हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से। उसके बाद में क्या करना है, एक मिक्सी के बर्तन में, मिक्सी के बर्तन में ये जो हम लोग मौसमी के एजेस निकाले हैं ना, छोटे छोटे टुकड़े <laughs> टुकड़े नहीं बोल सकते, लेकिन छोटे छोटे हम लोग किए हैं ना, तो उनको डाले। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में इसमें ही काला नमक डाले। काला नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें ही हम लोग डाले हैं चीनी और थोड़ा सा पानी डाले हैं, क्योंकि फ़िलहाल तो ठंडी का मौसम चल रहा है, फिर भी मैं जूस बना रही हूँ, इसलिए मैंने क्या की हूँ, थोड़ा सा हल्का सा पानी डाली हूँ। आप चाहे तो अगर आप ठंडी में ये जो जूस है उसे नहीं बना रहे हैं, गर्मी में बना रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें बर्फ़ डाल सकते हैं। तो मैं सिर्फ पानी डाली हूँ, थोड़ा सा ही डाले ताकि ये अच्छी तरह से आ, मतलब कि मिक्स हो जाए, इसलिए। उसके बाद में क्या करना है, इसको मिक्सी की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो मौसमी के जूस है ना, इसमें आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा नींबू और थोड़ा सा पुदीना भी डाल सकते हैं, इससे भी इसका जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा आता है। तो हम लोग बहुत ही सिंपल बनाए हैं। ये देखिए हम लोग अच्छी तरह से मिक्सी की सहायता से ग्राइंड कर लिए हैं। उसके बाद में आप देख सकते हैं ये जो जूस है कितनी अच्छी तरह से बनी है। लेकिन मैंने यहाँ पर एक छोटा सा गलती की हूँ, आप प्लीज़ ना करें। आप इन्हें क्या करें, छान कर सर्व करें। मैं बिना छाने ही सर्व कर रही कर दी हूँ, मतलब कि आपको दिखाने के चक्कर में मैंने थोड़ा जल्दी ही सर्व कर दी। तो आप ऐसे नहीं करें, इन्हें क्या करें अच्छी तरह से छान ले, क्योंकि इसमें क्या होता है थोड़ा सा हल्का सा बीज रहती है, इनके जो रेशा रहते हैं ना, मौसमी के जो रेशे रहते हैं ना, वो कुछ ज़्यादा ही रहते हैं, तो वो उससे उसका जो टेस्ट है ना वो हल्का सा खट्टा आता है। तो आप हमेशा जूस को सर्व करते समय क्या करें, इन्हें अच्छी तरह से छान लें और उसके बाद में सर्व करें। अगर आप ऐसे भी सर्व करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऐसे भी इसका जो टेस्ट है वो अच्छा लगता है। तो हमारी जो मौसमी का जूस है देखिए ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। उसके बाद में इसके ऊपर में ही मैं हल्का सा क्या कर रही हूँ, जीरा पाउडर स्प्रिंकल कर रही हूँ। आप चाहते इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसे दिखने में बहुत सुंदर दिखते हैं। मुझे थोड़ा सा इसका लुक जो है ना वो थोड़ा सा अच्छा दिखाना था, इसलिए मैंने थोड़ा सा जीरा पाउडर स्प्रिंकल की हूँ। उसके बाद में आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना सुंदर लग रहा है। और इसके ऊपर की जब हम लोग स्प्रिंकल किए हैं जीरा पाउडर, उससे तो इसका लुक जो है ना वो <laughs> इट्स ऑसम। तो इस तरह से आप क्या करें, जूस बनाएं, पिए, हेल्दी रहे, स्वस्थ रहे और मस्त रहे। धन्यवाद।